बिस्मिल्लाराख्मान रहीं अस्सलाम अलेकों कैसे आप सब अमीद करते हूं कि सब ठीक टाग होंगे आज में आपके लिए रेस्पी लेकर रही हूं वह है चिकन बोनलेस कड़ाई तिकलिपन 500 ग्राम यह मैंने बोनलेस दिया था और इसको यह मैंने बनाया है तो आज यह मै आपको यह सारी चीजह मताती हूं यह जो आपको यह सारा बोनलेस यह मैने दोके रहा था आ है इसमें अज़ार डाले है और इसमें आएल डाले है का और इसमें एक जब अधरम हो जाएगा तो इसमें चोटा सा प्यास को हम गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं जब यह ब्राउन हो जाएगा तो इसमें मैंने चिकन एड़ करना है यह देखें प्यास की इतनी स्टेज वह आपने रख लेनी है आपको खुश्बू आ जाएगी तो फिर आपने इसमें चिकन एड़ कर देने और चिकन को अच्छे से फ्राई कर देना है जाम चाहिए लाते रहना है इससे ही होगा कि एक तो यह बॉनलेस है वोट्यों तूटेंगी भी नहीं और खाने में भी मज़े की हो जाएगी वैसे तो बॉनलेस खाने नहीं होता लेकिन इससे अगर आप इसको फ्राई कर के इसमें अजरेक लैसन का पेस्ट आला है इसको एक मिनट तक इसमें फ्राय करते हैं इसमें आगे अब कि अच्छा है आगे अब इसमें मैंने टमाटरों का पेस्ट आड़ कर देने जाएं चार-चे-पांच टोमाटर एख जो थे वह मीन जोने हैं जो मैने ग्राइंड कर ली थें और हरी मिर्चें भी भी मैंने इसमें साथ ग्राइंड कर ले थे जैसे इसमें टोमाटर याले इस में अब क्या करना है कि अधकन दे कर दे के इसको 10 मिन तक पकाना है पानी अच्छे से खुश्क हो गया अभी इसको अच्छे से दोबारा से हम इसको भून लेते हैं तक हम इसालि वह भी अच्छे से बुंच जए यह देखें थोड़ा सा प्यास जाला था और टमाटर में ने दघे अड़े हैं got के अब अब इसको अच्छ से मिक्स कर लेना और इसको अच्छ से दधी में भूब लेना है अब को मेरे वीडियो को साथे हैं अब नोय देखें सालब न हमारा जो बाखे हुआ लागा करें अब इसमें यह तोड़ा सा गरम मसाला तोड़ा सा इसमें जीरہ डालंसार दोगे यह देखें ठोश्भू जाएं से बहत ही मज़े के खोश्भू हो जाएगी अब इसमें मैंने एड धानिया डाल देना है तोड़ा सा जो कि इसके खुबसूरती को और रिचार चान लिए देगा अब भी ऐसे ही बनाएं, चिकन का बनाएं, बीफ का बनाएं, मटन का बनाएं, बहुत ही मज़े का बनेगा और सब घरवलों को खिराएं सब घरवले आप देखें कि उंग्लियां चाटते रहा जाएंगे बहुत ही मज़े की बनेंगी तो उमीद करते हूं कि आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी मिलूंगी मैं आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तब तक लिया लगफेश